Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, अभी नीट एग्जाम 21 के बारे में जल्द ही न्यू डेट अनाउंस होने वाली है। जो अभी तक डेट फर्स्ट अगस्त है उस पर एग्जाम कंडक्ट होना इम्पॉसिबल है, क्योंकि अभी 40 डेज में एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना, करेक्शन विंडो ओपन करना और एडमिट कार्ड रिलीज करना इम्पॉसिबल है। ये इसी वीक में क्लियर होने की संभावना है। फिर भी हमें इस समय फर्स्ट अगस्त के लिए ही प्रिपेयर रहना चाहिए, क्योंकि फ्यूचर के बारे में कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है। लेकिन हम यह सब जानते हैं कि अभी इसके एप्लीकेशन फॉर्म जल्द ही स्टार्ट होने वाले हैं। अभी कुछ दिन पहले एप्लीकेशन फॉर्म के लिए रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स का मैंने वीडियो अपलोड किया था, उसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट के डाउट्स थे। तो अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट के कमेंट्स भी आ रहे थे कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है, फ़ोटो, सिग्नेचर, लेफ्ट थंब कैसे अपलोड होंगे और टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट की क्या हमें फ़ोटोकॉपी हम अपलोड कर सकते हैं। तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो ही बनाया दिया जाए ताकि आप लोगों के सबके डाउट्स इस पर दूर हो सकें। तो NEET 21 का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए passport size photograph, post card size photograph, signature, left thumb impression और क्लास टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। बात करें हम इसमें फ़ोटोग्राफ्स की, तो फोटोग्राफ आपके लिए लेटेस्ट फोटोग्राफ आपने फ़ोटो इसमें स्कैन करके अपलोड करना है। तो आप इसकी कम से कम छः से आठ कॉपी इसकी प्रिंट करवा के रख लें, इसको बनवा के रख लें। और इसके बाद में एक आपको पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटोग्राफ की भी ज़रूरत होगी। ये कलर्ड फ़ोटोग्राफ होने चाहिए और वाइट बैकग्राउंड में ये फ़ोटोग्राफ खिंचे हुए होने चाहिए। इसके बाद में हम इसके फ़ोटोग्राफ के बारे में और जानकारी लेते हैं। तो ये लेटेस्ट जो पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटोग्राफ है वो 10 से 200 के बी साइज़ की होनी चाहिए। पोस्ट कार्ड साइज़ की जो फ़ोटोग्राफ है वो फोर इंटू सिक्स यानी कि जो 50 से लेके 300 के बी तक इसको अपलोड करना है। सिग्नेचर आपको एक वाइट पेपर पर सिग्नेचर करके रनिंग हैंड में सिग्नेचर अपलोड करने हैं, वो 4 से 30 के बी के बीच होंगे। इसके बाद लेफ्ट थंब आपको एक वाइट पेपर पर इम्प्रेस करके उसको स्कैन करके 10 से 50 के बी के बीच में अपलोड करना है।
कैटेगरी सर्टिफिकेट की आपको अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है। इसमें जो आपका फोटोग्राफ होगा टेन से टू हंड्रेड के बी का, वो फोटोग्राफ एक इंफॉर्मेशन ब्रोचर में जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन होगा उसके अंदर एक कट ऑफ डेट होगी कि आप इस तारीख तक आप ये फोटोग्राफ आपका होना चाहिए। तो उस तारीख से पहले पहले का आप फोटोग्राफ बनवा लें और उसके बाद में उसको अपलोड करें। इसमें 80% फेस कवर होना चाहिए, ईयर क्लियरली विजिबल होना चाहिए और वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए इसमें। इसके बाद में जो ये फोटोग्राफ्स है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। इसमें जो बैकग्राउंड है वो बिल्कुल ही वाइट होना चाहिए। इसके बाद में ये आपको नया ही फ़ोटो बनवा लेना है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि फ़ोटो में प्रॉब्लम होने के बाद आपने वो फ़ोटो लगा दिया और उसके बाद में टेंशन रहती है कि मेरा ये फ़ोटो में कुछ कमी थी, ये अपलोड होगा या नहीं होगा, एक्सेप्ट होगा या रिजेक्ट हो जाएगा, तो ये टेंशन बनी रहती है। तो इसको दूर करने के लिए आप न्यू फोटोग्राफ एक बनवा लें और छः से आठ कॉपी रखें। ये आपको बाद में काउंसलिंग के टाइम में भी फोटोग्राफ काम आते हैं। सेम फोटोग्राफ की आवश्यकता होगी। जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तभी यही फोटोग्राफ लेके जाने हैं और काउंसलिंग के टाइम में इसी फ़ोटो की ज़रूरत होगी। तो आप छः से आठ कॉपी या दस कॉपी जो भी हैं वो प्रिंट करवा के पहले इसी फ़ोटो की रख लें। इसके बाद में हम बात करते हैं इसमें सिग्नेचर की। तो सिग्नेचर आपके एक वाइट पेपर पर ब्लैक इंक पेन से सिग्नेचर आप कर लें। रनिंग हैंड में सिग्नेचर होने चाहिए, जैसे कि कैपिटल में ना हो, रनिंग हैंड में सिग्नेचर होने चाहिए। और फोर से थर्टी के बी के बीच में आपने इनको अपलोड करना है सिग्नेचर को। इसके बाद लेफ्ट थंब की बात करें तो आप एक वाइट पेपर पर लेफ्ट थंब इम्प्रेस करके उसको टेन से फिफ्टी के बी के बीच में करके इसको अपलोड करना है। अभी पासिंग सर्टिफिकेट जो टेंथ का है उसको अपलोड करना है और ये हंड्रेड से फोर हंड्रेड के बी के बीच में इसकी साइज होनी चाहिए। तो इस प्रकार से इन डॉक्यूमेंट्स को आप अपलोड करके फिर आप इसको स्कैन करके अपलोड कर सकते हैं इन डॉक्यूमेंट्स को। अब जो फ़ोटो है, फ़ोटो के बारे में मैं आपको बता दूं कि जो फ़ोटो है उसके ऊपर आपका नाम होना चाहिए। फ़ोटो के ऊपर वाइट बैकग्राउंड के साथ में आपका नाम होना चाहिए और जिस डेट को आप फ़ोटो खिंचवा रहे हैं वो डेट इसमें मेंशन होनी चाहिए फ़ोटो के ऊपर।
दूसरी बात यह है कि जो आप फ़ोटो बनवा रहे हैं इसका बैकग्राउंड वाइट ही होना चाहिए। तो इस प्रकार से फ़ोटो और साइन अपलोड करते समय आप किसी प्रकार की गलती ना करें। इसके अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करना होता है। कैटेगरी सर्टिफिकेट जैसे E W S, O B C, S C, S T को लेकर काफ़ी स्टूडेंट के डाउट थे इसमें, तो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय कोई भी कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करना होगा। इसकी आवश्यकता काउंसलिंग के टाइम पर होगी, यानी कि आप इसको बनवा के रख लें या फिर आप इसको काउंसलिंग के टाइम पर भी बनवा सकते हैं। पहले आपकी जो भी कैटेगरी है वो एप्लीकेशन फॉर्म में फिल कर दें और काउंसलिंग के टाइम में इस सर्टिफिकेट को बनवा सकते हैं। इसके बाद में क्लास टेंथ का जो पासिंग सर्टिफिकेट है उसको लेकर भी काफ़ी स्टूडेंट के डाउट थे। इसमें काफ़ी स्टूडेंट को डाउट ये थे कि क्या हम पासिंग सर्टिफिकेट की जगह टेंथ की मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं। तो हाँ, आप टेंथ की मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी स्टेट्स में टेंथ की मार्कशीट के साथ ही सर्टिफिकेट होता है, तो आप इसके लिए टेंथ की मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में काफ़ी स्टूडेंट के डाउट इस प्रकार से भी थे कि क्या हम डिजी लॉकर से भी डॉक्यूमेंट्स जो सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड करके हम इसको अटैच कर सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन के साथ में। तो हाँ, आप वहाँ से भी डाउनलोड डाउनलोडेड कॉपी को भी आप इसके साथ में अटैच कर सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन के साथ। अभी काफ़ी बच्चों के इस प्रकार से भी डाउट थे कि क्या हमारे पास में फ़ोटोकॉपी है, जैसे कई बच्चों के ओरिजिनल घर रह जाते हैं, वो कोचिंग में जाके वहाँ से दूर कोचिंग में वहाँ से फॉर्म अप्लाई करते हैं, तो उनके डाउट ये रहते हैं कि क्या हम फ़ोटोकॉपी को भी स्कैन करके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में अपलोड कर सकते हैं क्या। तो हाँ, आप फ़ोटोकॉपी को भी आप अपलोड कर सकते हैं, लेकिन वो क्लियर विजिबल होना चाहिए, यानी कि उसमें सब कुछ डिटेल बिल्कुल साफ-साफ होनी चाहिए। आप उसकी कॉपी को भी अटैच कर सकते हैं। तो बच्चों, मैं आशा करता हूं कि जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स को लेकर डाउट थे वो दूर हो गए होंगे। 21 की लेटेस्ट अपडेट के साथ नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक हम आपसे लेते हैं विदा। जय हिंद।